गौतम बुद्ध को मानवता का आदर्स माना जाता है यही प्रचारित भी किया जाता है लेकिन आज आपको इस वीडियो के माध्यम से हम गौतम बुद्ध के उस मानवता से परचित करवाएंगे जो आज तक आप से सिर्फ इसलिए छुपी हुई थी क्योंकि आपने स्वैम अध्यन नहीं किया जो आपको बताया गया जो समझाया गया जो सुनाया गया आपने उसे ही अंतिम सत्य मान कर आखें मूद कर इस पर विश्वास कर लिया इसलिए आप गौतम बुद के इस रूप या पक्ष से हमेशा अनविग्गे रहें दोस्तो आज हम आपको जो बताने वाले हैं उसे जानकर आपके पाउतले जमीन खिसक जाएगी क्योंकि मानावता के परियाय कहे जाने वाले गौतम बुद का एक स्वरूप यह भी था कि उन्हें चांडाल, निसाद, भंगी, रत हांकने वाली जातियों से खासी घ्रणा थे या ये कहें कि गौतम बुद ने इनके साथ मानावता दिखानी तो दूर इन्हें मानाव भी नहीं समझा था आपको बता दें कि नौबध हमेशा ये दावा करते हैं कि हिंदू ग्रंथों में मनुश्यों को वर्ण के अनुशार उच और निच वर्ण में वर्गिकृत किया गया है उनके साथ भेदभाव किया गया है जबकि बुद सभी मनुश्यों को शमान मानते थे उनमें कुल और जाती के अनुसार उच नीच नहीं मानते थे तो दोस्तो आज की इस वीडियो में नौबधो का ये जो दावा है जो उन्होंने रेद पर महल बना रखा है उनका ये जो महल है आज तर्क और तत्त्य की और तत्त्य की आधि में थवस्त होने वाला है धेर होने वाला बौधु का एक ग्रंथ है संयुक्त निकाय पाली जिसमें कोशल संयुत नाम का तृतिय वग में एकिश्वा अध्याय पुंगल सुत्थ उसमें बुध्धने चार पुंगल बता रखे हैं जिसमें प्रथम है तमोतम परायनो अर्थात नीच से नीच गती इस प्रथम पुंगल की व्याख्या में बुध्धने पुकुस्ट, चंडाल, वेनकुल, निशाद इन जातियों को तम अर्थात नीच माना है इनको देखने में कुरूप, बाउना, दुर्वन भी बताया है इतना ही नहीं बुध्धने इनकी तूलना रक्त मिस्तित मल से भी की है मतलब इनके खुन में मल अर्थात गंदगी मिली हुई है ऐसा भी कहा है अब आप खुद सोचें गौतमबुद कितने मानावतावादी रहे होंगे इस संदर में हमने एक पाली के बिद्वान से भी बहस की जो कि फेस्बूक पर अपने आपको बहुत ही बड़ा बौद और बिद्वान बताने का दमब बर रहे थे देखिए उन्होंने क्या व्याख्या दी है ये महान भावतों जन्म से ही इन जातियों को दुरगुनडी और गलत बता रहे है तो इस प्रकार आप देख सकते हैं कि बुद्ध के धम में मानावता का अस्तर कितना उचा है इस बहुत धर्म की मानावता सिर्फ आपकी अग्यानता तक ही टिकी हुई है जिस दिन आप इस धर्म में खुद को ढोटना सुरू करेंगे आपके परोतले जमिन के सक जाएगी इसलिए मेरा आपसे निवेदन है आँक बंद करके भरोसा करने से अच्छा है जानकर भरोसा करें इसी के साथ आप सबसे इजाज़त चाहूंगा मैं फिर मिलूँगा आपसे इसी तरह की अगले किसी नेक्स्ट वीडियो में अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यदा सेयर करिए चैनल को लाइक करिए सब्सक्राइब करिए और हमें देजिए इजाज़त जय हिन जय भार